आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी की एक और यूनिट ने बनाया सौ दिनों तक लगातार विद्युत उत्पादन करने का कीर्तिमान। प्रदेश में मिले कोरोना संक्रमण के 26 नए मामले, तेरह मरीज हुए संक्रमण से मुक्त। और बादल और बूंदाबांदी के बाद भी नरम नहीं हुए मौसम के तेवर। अब समाचार विस्तार से। तीन यूरोपीय देशों की अपनी यात्रा के तहत प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। इस सम्मेलन में डेनमार्क, फिनलैंड, स्वीडन और नॉर्वे के प्रधानमंत्री शामिल होंगे। इसमें महामारी के बाद आर्थिक बहाली, जलवायु परिवर्तन, नवाचार, प्रौद्योगिकी, अक्षय ऊर्जा, वैश्विक सुरक्षा परिदृश्य और उत्तर ध्रुवीय क्षेत्र में भारत नॉर्डिक देशों के बीच सहयोग पर प्रमुखता से चर्चा की जाएगी। नॉर्डिक देश अक्षय ऊर्जा, डिजिटीकरण और नवाचार में भारत के महत्वपूर्ण भागीदार हैं। अपनी यात्रा के अंतिम चरण में श्री मोदी कुछ समय के लिए फ्रांस की राजधानी पेरिस में रुकेंगे और राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रां से मुलाकात भी करेंगे। Madhya Pradesh power generating company के सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी की ढाई सौ मेगावाट स्थापित क्षमता की यूनिट क्रमांक 10 ने विपरीत परिस्थितियों के बीच 100 दिनों तक लगातार विद्युत उत्पादन करने का नया कीर्तिमान बनाया है। ये यूनिट इस साल 22 जनवरी से अब तक निर्बाध बिजली उत्पादन कर रही है। इससे पहले सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी की 250 मेगावाट क्षमता की यूनिट क्रमांक 11 पिछले एक दिनों से और श्री सिंगाजी ताप विद्युत परियोजना डोंगलिया खंडवा की 600 मेगावाट क्षमता की यूनिट क्रमांक एक पिछले एक सौ पैंसठ दिनों से लगातार बिजली उत्पादन कर रही है। केंद्रीय शिक्षा, कौशल उन्नयन और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान आज उज्जैन के प्रवास पर रहेंगे। वे यहां मध्यप्रदेश के विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में लागू की गई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के एक वर्ष पूरे होने पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगे। केंद्रीय मंत्री श्री प्रधान शासकीय माधव विज्ञान महाविद्यालय के ऑडिटोरियम के भूमि पूजन और विक्रम विश्वविद्यालय के डिजीलॉकर के लोकार्पण कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। केंद्रीय शिक्षा मंत्री महर्षि सांदीपनि राष्ट्रीय वेद विद्या प्रतिष्ठान उज्जैन के परिसर में यज्ञशाला, ऑडिटोरियम, कंप्यूटर लैब और स्मार्ट कक्षा भवनों का शुभारंभ भी करेंगे। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि देश के विकास और नागरिकों की उन्नति के लिए सरकार अपने स्तर पर काम कर रही है। देश के विकास में सामाजिक संस्थाओं का भी बहुत बड़ा योगदान है। श्री तोमर कल ग्वालियर में सामाजिक संगठन भारत विकास परिषद के दायित्व ग्रहण समारोह को बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे।
चार राज्यों राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ से सीमा सुरक्षा बल के सेवानिवृत्त पेंशनभोगी और पारिवारिक पेंशनभोगियों की पेंशन संबंधी शिकायत और उनके निवारण के लिए एक राष्ट्रव्यापी पेंशन अदालत पांच मई को सीमा सुरक्षा बल अकादमी टेकनपुर जिला ग्वालियर में लगेगी। राष्ट्रव्यापी पेंशन अदालत में दिनेश कुमार शर्मा उप कमांडेंट सीमा सुरक्षा बल अकादमी को नोडल ऑफिसर नियुक्त किया गया है। सीमा सुरक्षा बल के पेंशनभोगी और पारिवारिक पेंशनभोगी पेंशन अदालत के संबंध में किसी प्रकार के प्रश्न के समाधान के लिए नोडल ऑफिसर के मोबाइल नंबर सात नौ सात छह शून्य चार तीन दो पांच नौ पर संपर्क कर सकते हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश में बीते 24 घंटों के दौरान कोरोना के 26 नए मामले दर्ज किए गए, जबकि 13 मरीज कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए। नए मामलों में इंदौर में आठ, ग्वालियर में छह, भोपाल और मुरैना में चार चार, जबलपुर में दो और कटनी और रायसेन में एक एक नए संक्रमित मिले हैं, जबकि राज्य के पैंतालीस जिलों में आज कोरोना के नए मामले शून्य रहे। प्रदेश में अब तक कुल दो करोड़ इक्यानवे लाख से अधिक लोगों के सैंपलों की जांच की गई है। प्रदेश में अब सक्रिय प्रकरणों की संख्या दो सौ तीन हो गई है। हालांकि राज्य के इकतीस जिले पूरी तरह कोरोना संक्रमण से मुक्त है। इधर प्रदेश में अब तक वैक्सीन के ग्यारह करोड़ अठहत्तर लाख सैंतालीस हजार से अधिक डोज लगाए जा चुके हैं। दतिया जिले के मुख्यालय पर आज मां पीताम्बरा प्राकट्य उत्सव धूमधाम से मनाने की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। प्राकट्य उत्सव की पूर्व संध्या पर कल दतिया एक लाख से अधिक दीपों से जगमगा उठा। गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि आज मां पीताम्बरा रथ यात्रा नगर का भ्रमण करेगी, साथ ही दतिया का गौरव दिवस भी मनाया जाएगा। संस्कृति, पर्यटन और धार्मिक न्यास और धर्मस्थ मंत्री उषा ठाकुर आज दो विभूतियों को डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर सम्मान से सम्मानित करेंगी। प्रोफेसर रविन्द्र कोरीसेट्टार वर्ष 2018-19 और डॉक्टर नारायण व्यास को 2019-20 के लिए सम्मानित किया जाएगा। संस्कृति विभाग और संचालनालय पुरातत्व अभिलेखागार एवं संग्रहालय द्वारा राज्य संग्रहालय सभागार में सम्मान समारोह होगा। पुरातत्व विभाग द्वारा पुरा संपदा के संरक्षण और पुरातात्विक संस्कृति के क्षेत्र में रचनात्मक, सृजनात्मक और विशिष्ट उपलब्धियां अर्जित करने वाले सक्रिय भारतीय नागरिक और संस्था को यह सम्मान दिया जाता है।
बात करेंगे मौसम की। प्रदेश के अधिकांश जिलों में कल भी बादल छाए रहे और दोपहर बाद कई हिस्सों में बूंदाबांदी भी हुई। इसके बावजूद दिन के तापमान में गिरावट नहीं हुई। आज भी बादल छाए रहने और कुछ हिस्सों में बूंदाबांदी होने की संभावना है। इसके अलावा तापमान में ज्यादा बदलाव के आसार नहीं हैं। मौसम विभाग का कहना है कि उत्तर प्रदेश और बिहार के पास टर्फ लाइन बनी हुई है। इसके अलावा दक्षिण पूर्वी उत्तर प्रदेश के पास एक चक्रवात भी बना हुआ है। इनके कारण ही नमी आ रही है। इस वजह से दिन में उमस बढ़ गई है। खजुराहो, नौगांव, राजगढ़, दतिया और दमोह में कल सबसे ज्यादा चवालीस डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। भोपाल में भी दिन का तापमान इकतालीस दशमलव नौ डिग्री दर्ज किया गया। ये सामान्य से दो डिग्री ज्यादा रहा। खेलो INDIA विश्वविद्यालय खेलों का कल भव्य सांस्कृतिक और रंगारंग कार्यक्रमों के साथ समापन हो गया। समापन समारोह में 500 विद्यार्थियों ने आजादी का अमृत महोत्सव थीम के अंतर्गत योगासन प्रस्तुत किया। दस दिन के इस आयोजन में देश के 208 विश्वविद्यालयों के 3900 खिलाड़ियों ने 20 स्पर्धाओं में हिस्सा लिया। जैन विश्वविद्यालय 20 स्वर्ण के साथ शीर्ष स्थान पर, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी 17 स्वर्ण के साथ दूसरे और पंजाब विश्वविद्यालय 15 स्वर्ण पदक के साथ तीसरे स्थान पर रहा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आठ मई को मंदसौर आएँगे। वे यहाँ मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन और सहस्त्र शिवलिंग का लोकार्पण करेंगे। निवाड़ी में कलेक्टर के निर्देशों की अवहेलना करने के कारण सभी नायब तहसीलदार और राजस्व निरीक्षक के वेतन आहरण पर आगामी आदेश तक तत्काल प्रभाव से रोक लगाई गई है। आगरमालवा राजस्व विभाग के भू अभिलेख पोर्टल से अप्रैल महीने में जिले के एक हजार एक सौ अस्सी किसानों द्वारा भू अधिकार पुस्तिका प्राप्त की गई है। पन्ना जिले में भी अब चालू खसरा एवं खतौनी की प्रतिलिपि, नक्शा की प्रतिलिपि, प्रथम बार भू अधिकार पुस्तिका और डुप्लीकेट भू अधिकार पुस्तिका सीएम हेल्पलाइन के माध्यम से प्राप्त की जा सकती है। छतरपुर जिले में राजनगर के उदयपुर ग्राम में कल Swami Vivekananda social welfare society के तत्वावधान में 21 गरीब कन्याओं का सामूहिक विवाह कराया गया। खंडवा जिले में आज विकासखंड अकादमिक समन्वयक और जनशिक्षक के रिक्त पदों की काउंसलिंग होगी। अनूपपुर जिले में भी पूरे प्रदेश की तरह ही हर्षोल्लास के साथ ईद मनाई गई। और मध्यप्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी भोपाल के राइफल, पिस्टल और शॉटगन विधा के लिए टैलेंट सर्च पांच से सत्रह मई तक होगा। मध्यप्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी के टैलेंट सर्च में तेरह से सोलह वर्ष के बालक और बालिकाएँ सम्मिलित हो सकते हैं। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। सतपुड़ा ताप विद्युत गृह सारनी की एक और यूनिट ने बनाया सौ दिनों तक लगातार विद्युत उत्पादन करने का कीर्तिमान। प्रदेश में मिले कोरोना संक्रमण के 26 नए मामले, तेरह मरीज हुए संक्रमण से मुक्त। और बादल और बूंदाबांदी के बाद भी नरम नहीं हुए मौसम के तेवर। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।